हरियाणा विद्यालय बोर्ड भिवानी द्वारा दसवीं के घोषित किए गए नतीजों से शिक्षा विभाग संतुष्ट नहीं है। क्या कारण है? इस समय मेरे साथ हैं शिक्षा विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव पी के दास, इनसे जानते हैं।
ये पिछले साल से इस बार की जो पास परसेंटेज है वो मामूली कम है, लेकिन मोटे तौर पर देखा जाए तो 50 परसेंट या 50.5 परसेंट की जो रिजल्ट है ये संतोषजनक नहीं है, क्योंकि ये दिखाता है कि हर 100 बच्चों में से 50 बच्चे हमारे फेल हो जाते हैं। तो हमारी जो शिक्षा तंत्र है, स्कूल का सरकारी तंत्र है, उसमें जो व्यवस्था हमने की है, जो जिस तरीके से बजट का प्रावधान है, टीचरों का प्रावधान है, भवनों का प्रावधान है, उसके बावजूद ये जो परिणाम है इसको हम संतोषजनक नहीं कह सकते। तो इसके कई कारण हो सकते हैं। कुछ साल पहले तक विद्यालय शिक्षा बोर्ड ग्रेस मार्क दे के परिणाम को थोड़ा एक्सेप्टेबल लेवल पर ले आते थे, जो हमने पिछले दो साल से बंद कर रखा है। इस बार नकल के ऊपर काबू पाने के लिए भी हमारी काफ़ी प्रयास रहा है, उसका भी कुछ असर है। लेकिन ये सबके बावजूद भी अगर बच्चों को हम सही तरीके से पढ़ाएंगे और उनकी कमजोरी कहाँ है अगर इसको हम चिन्हित करेंगे और उसी के मुताबिक उनको तैयार करेंगे तो हमारे पास परसेंटेज बेहतर हो सकता है। इसलिए मैंने ऑलरेडी इस बारे में आदेश दे दिया है कि स्कूल वाइज ये परिणाम को एनालाइज किया जाएगा, इसका अध्ययन किया जाएगा कि जो बच्चे फेल हुए हैं किस सब्जेक्ट में अगर थोड़ा और ध्यान देते तो वो पास करते। इसको ध्यान में रखते हुए इस बार जो बच्चे नौवीं से दसवीं में गए हैं और ग्यारहवीं से बारहवीं में गए हैं, उन लोगों का सब्जेक्ट वाइज असेसमेंट किया जाएगा कि नौवीं के परीक्षा में उन्होंने किस सब्जेक्ट में अच्छा किया है, किस सब्जेक्ट में अच्छा नहीं किया, ताकि ऊपर डिस्टिंक्शन पाने वाले में भी और नीचे पास फेल की कगार पर खड़े हुए स्टूडेंट्स को हम तैयार कर पाएँ कि उनके थोड़ा बेहतरी हो सके। कई सारे जनरल प्रयास तो हो रहे हैं, लेकिन बच्चों को बेहतर पास परसेंटेज देने के लिए या बेहतर डिस्टिंक्शन देने के लिए हमारी खास स्ट्रेटेजी रहेगी ताकि अगले जो एग्जामिनेशन होंगे उसमें बेहतर रिजल्ट आएंगे।
दास साहब, निजी स्कूल में जो अध्यापक हैं और जो सरकारी स्कूल में अध्यापक हैं, निजी स्कूलों का रिजल्ट अच्छा आ रहा है और सरकारी स्कूलों का, जबकि उनको तनख्वाह भी ज़्यादा दी जाती है और रिजल्ट ख़राब है, तो इसके बारे में सरकार क्या कदम उठा रही है?
निजी स्कूल और सरकारी स्कूलों में 15 परसेंट की डिफरेंस है।
हम ये भी मानते हैं कि सरकारी जो निजी स्कूल है उसमें वो अभिभावक अपने बच्चों को भेजते हैं जो खुद पढ़े लिखे हैं, शहर में रहते हैं या बच्चों की पढ़ाई के स्तर के बारे में जागरूक भी हैं। तो इसलिए निजी स्कूल और प्राइवेट स्कूल के, सरकारी स्कूल के बच्चों के परिणाम में थोड़ा अंतर तो होना जरूरी है, लेकिन इतना ज़्यादा अंतर भी ठीक नहीं लगता। हम सरकारी स्कूल के जो टीचर हैं और स्कूल के जो हेडमास्टर और प्रिंसिपल है, इनको ज़्यादा जवाबदेह बनाएंगे। साथ साथ उनको ठीक तरीके से पढ़ा पाएँ इसके लिए और भी थोड़ा हमें मेहनत करना होगा, उनकी ट्रेनिंग, उनके ओरिएंटेशन को बेहतर करना होगा और बच्चों के साथ उनका जो इंटरेक्शन है उसको भी थोड़ा और बेटर बनाना पड़, बनाना पड़ेगा ताकि ये परिणाम बेहतर हो।
दास साहब, जिस तरह स्कूली बच्चे धरना प्रदर्शन करके स्कूल अपग्रेड करवा रहे हैं, ये जो दबाव है सरकार के ऊपर कितना जायज है और सुरक्षा प्रदान करने के लिए बच्चों के लिए सरकार क्या कदम उठा रही है?
आपने एक बड़े महत्वपूर्ण विषय पर सवाल पूछा है। समाज में बालिकाओं के लिए और महिलाओं के लिए सुरक्षा ये एक सामाजिक जिम्मेदारी भी है और एक कान, कानून सुरक्षा वाली भी व्यवस्था का प्रश्न है। तो इसके लिए स्कूल अपग्रेड करना सही समाधान नहीं है, क्योंकि जब इन बच्चों का कॉलेज में जाने की बारी आएगी तो हम फिर हर गांव में कॉलेज बनाएंगे, ऐसा सोचना भी सही नहीं होगा। बच्चे, लड़कियां, महिलाएं समाज के एक अभिन्न अंग हैं, उनको इज्जत के साथ समाज में बराबर की हिस्सेदारी मिलना चाहिए। उसको पूरा करने के लिए सरकार की भी जिम्मेदारी है और समाज की भी जिम्मेदारी है।
Thank you दास साहब। ये थे मेरे साथ हरियाणा शिक्षा विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव पी के दास। इनका कहना है कि जो नतीजा अब आया है वो संतोषजनक नहीं है और इसके लिए सरकार गंभीरता से सोच रही है। इसके साथ साथ इन्होंने बच्चों से अनुरोध किया है कि वो धरने प्रदर्शन पर ना बैठें और अपनी शिक्षा पर ध्यान दें। कैमरामैन संजय के साथ अनिल कुमार, टोटल न्यूज, चंडीगढ़।